नमस्कार मित्रों जय हो शनी देव महराज दोस्तों स्वागत त्याब शभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से एक नई और ताजा वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं पंद्रह अप्रेल शनी बार आपके राशी के महाराशी फल के बारे में कि पंद्रह अप्रेल शनी बार के दिन आपके लिए कैसे रहेंगी इस दिन कैसी इस्ततियों का निर्मान होगा कौन सा कार्य आपके लिए भाग इशाली होंगी किन शित्रों में कारी करनेशी लाग की प्राप्ती होंगी आपकी लव लाइफ कैशी रहेगी आपका स्वास्त कैशा रहेगा और शाथी साथ बात करेंगे इस दिन आपका शुब रंग और शुब अंक क्या रहेगा और कितना हद तक भागी आपका साथ निभाएगा दोस्तों आज दिनांक 15 अप्रेल 2023 दिन सनी बार जो की भगवान शनी देव जी का पावन दिन है तिथी कि अगर बात करें तो कृष्ण पक्ष की डश्मी तिथी 8 बसकर 45 मिनट तक रहेगा वही नक्षत्र कि अगर बात करें तो इस दिन श्रवन नक्षत्र का निर्मान हो रह आज का सुब समय दोपहर 12 बसकर एक मिनट से 12 बसकर बावन वीनट तक रहेगा आज का राहुकाल अर्धाज दिन के अशुब शमी के अगर बात करें तो शुभा के 9 बसकर 18 मिनट से 10 बसकर 53 मिनट तक रहेगा ध्यान दीजिये गामित्रों इस राहुकाल के सम्यावधी में कोई भी यात्रा कोई भी नए कामों के शुर्वात ना करें नहीं और वो 6 बच कर 44 मिनट तक रहेगा मकर राशी में इसके उपराउंत कुम राशी में प्रवेश कर जाएंगे तो आईए अब बात करते हैं आपका देलिक राशी पल और यहाँ प्रेडिक्शन आपके चंदर राशी पर आधारित है दोला राशी बालों आने वाले अगरे 24 घंटे के अंदर आपका भाग ये उदे होने वाला है जी हाँ क्योंकि दोस्तों अगरे 24 घंटे के अंदर आपको तीन बड़ी काम्यावी मिलेगी और ये काम्यावी आपके तरक्की के द्वार खोल सकती है एक परकार्ट से यूं कहें तो आपके बंद किसमत का ताला ही खुल जाएगा जी हाँ क्योंकि आचानक होगा आपकी जिन्दगी में बड़ा बदलाओ जी हाँ दोस्तों जिन्दगी ये माइने नहीं रखता है कि आपने अपने जिन्दगी को कितना जिया बलकि माइने सिर्फ ये रखता है कि आपने अपने जिन्दगी में कितना खुश रहे जी हाँ आने बाले अगले 24 घंटे के अंदर आपको मौका मिलेगा बड़ा हाथ मारने का जी हाँ लेकिन दोस्तों ये आपकी परिक्षा की घड़ी भी हो शक्ती है ध्यान रखियेगा आने बाले अगले 24 घंटी कोई भी गलत काम कोई भी अनेथिकल काम मत करना नहीं तो भाग्ये के देवता भगबान सनी देवजी आप से नराज हो शक्ती है जी हाँ देखिये रोस्तों भगबान सनी देवजी शाप साप कहती है जो भगवान के सामरे जुखता है वो सब को अच्छा लगता है लेकिन जो सब के सामरे जुखता है वही हमें अच्छा लगता है इसलिए दोस्तों कभी भी अपने अंदर घमंड मत करना एहंकार मत करना क्योंकि दोस्तों एहंकारी व्यक्तियों शे घमंडी इंसानों शे भग पुस्बान सनी देव जी कुछ भी देना पशंद नहीं करती हैं ना रोजी रोजगार ना धन्व संपती और ना ही कोई अन्य चीज जी हाँ आने वाले अगले 24 घंटी धन्व संपती के मामले में लाब होगा रुका हुआ धन मिल सकता है फुसा हुआ रूपया पैसा मिल सकता है और जिमजातकों का कोई भी कही पर पैशा अटका हुआ है तो वो पैशा अगले 24 घंटे के अंदर इस रासी किज़ातकों कुमल सकता है जी हाँ शेयर मार्केट में लोट्री शट्टी में धन निवेश करने वालों के लिए शमय थोड़ा सा उतार चड़ाव भरा रहेग अगर आप रिश्क लेकर आगे बढ़ेंगे तो आपको लाव हो शकता है लेकिन सोच समझ करके निवेश करिएगा ये आपके लिए बहतर होंगी क्योंकि दोस्तों निवेश करने वालों के लिए आज का दिन उतना अनुकुल नहीं है देखिए दोस्तों आप पिसले कुछ दिनोशी काफी बवस्तित दिनचर्या बिता रही हैं अब सारी चीज़ों को बवस्तित करने का समय आ चुका है जी हरोस्तों आज आपको तुरुनात्मक रूपशी थोड़ी राहत मिलेगी लेकिन दोस्तों आपको इस समय का उपयोग अपनी सब चीज़ों को बवस्तित कर होंगी जी हरोस्तों अपने आपको फिटनेस कारिकरम की आदत डालने के लिए काफी समय दें पिसले कई महिनों शे आपके दमाग में यह बात जो है आई है कि आपको अपने स्वास्ते को ठीक करना है लेकिन आपको यह समझ नहीं आया है कि ऐसा आप कैसे कर बाएंगे अब आ ही समय पर अपने स्वास्ते को ठीक ही कर लेंगे जी हरोस्तों बहीं दोस्तों आपके लिजो समय होंगे यह समय आपकी किस्मत आपके साथ है जी हरोस्तों आप अपने समस्या को शुल्धा लेने की कुशलता से सब को अचरज में डाज देंगे जी हरोस्तों आज आपके साम कोई भी समस्या आएगा आप उनका बड़े ही आसानी से समाधान खुल लेंगी क्योंकि दोस्तों आज आप बहुत ही जोशे भरे रहेंगी जी हाँ शहकर्मी आपसे प्रभावित होंगी आपका आत्मिस्वाश देखने के लायक होगा और शब को एक नया काम मिलेगा जी हाँ दोस्तों खुश रहें और अपनों के साथ खुशियां बाटने का प्रयास करें ये आप के लिए बहतर होगी आज कोई दोस्त आज आपसे मिलने आ सकता है दिन कुल मिला कर मज़ेदार रहेगा जी हाँ दोस्तों आप अपनी शर्वतम सहत में हैं और अब समय नए लक्ष तै करने और खुद को अधिक शक्त कारिकरम की अनुशार ढालने के लिए बिलकुल उप्यूग थें जी हाँ दोस्तों एथलीटों और शारिक परिश्रों में से जुड़े अन्य लोगों को आज विसे सफलता मिलनी दाए है जी हाँ दोस्तों नव विवाहित शक्रिय और खुसी महसूस करेंगे और आपकी मानसिक सेहत भी काफी अच्छी रहेगी आप अपने आज पास के लोगों को भी अपने जोश और आशावादि दृष्टी से काफी परभावी करेंगे जी हाँ दोस्तों जिससे शब को भी अपने स्वास्ती के प्रती जागरुख होने की प्रेरना मिलेगी देखिए दोस्तों आज ग्रहों की इस्ति आपकी लव लाइफ के लिए बिलकुल उप्यूक्त है जी हाँ दोस्तों अपने दोस्तों के साथ बाहर जाकर मज़े करना ना भोलें आप जहां भी कही सोच सकती हैं ऐसी किसी जगह पर आप के लिए डेटिंग और संबन बनाने का मौका मिल सकता है जी हाँ दोस्तों इसलिए दोस्तों आपको अब शभी से मिलने जुलने की जरूरत है ये समय पिसले संबन को भी आगे बढ़ने के लिए सही समय है जिसके बारे में आपके दिमाग में काफी संदेह थे वो सारी संदेह आज आप के मिर जाएंगी जी हां दोस्तों आज आपको अपने कारिस्तल पर शावद्धानी बरतनी अति आवश्यक है क्योंकि दोस्तों आज आपको कोई धौखा दे सकता है जिस पर आप आँख मुंद कर भरुशा करती हैं वही लोग आज आपको धुखा दे सकता है इसलिए दोस्तों आज आपको अपने कारिक्षित्र में बहुत ही जादा शावधान रहने की जरूरत है आप ये भोल रहे हैं कि आज के आधुनिक कारियालों में कुछ भी छुपा हुआ नहीं है इसलिए दोस्तों आपको इस्ततियों के मताबिक खुद को ढालना पड़ सकता है आज आपको विवेक की जरूरत है जी हाँ आज आप जितना अपने बुध्धी विवेक से काम लेंगे उतना आपके लिए बहतर होगी जी हो दोस्तों आज आपको आलसी करने से बचना होगा आज आपको विवेक की जरूरत है और अगर आप उशे अंदेखा करते हैं तो आपको अपने केरियर के शंदर में किम्मत सुखाने पड़ सकती है इसलिए दोस्तों शोकरना रहने की अभी बहुत ही ज़्यादा जरूरत है जी हो दोस्तों बात करें सुबरंग और शुब अंग गी तो आज आपका शुबरंग करीम कलर है और शुब अंग आज आपका शाथ है दोस्तों